राजस्थान के सुराडा में एक दलित मासुम छात्र इंद्र कुमार मैगवाल की सिख्षक स्हेल सीहने पीने के पानी की मटकी छुने पर पीट-पीट कर हत्या कर दी इस घटना से पूरे देश में आक्रोश है हत्यारे सिख्षक को फासी की सज्जा की मांग को लेकर मध्य प्रदेश अनुसुची जाती जन जाती अधिकारी एवम करमचारी अजाक ससंग के जिला अधिक्ष प्रेमलाल कोठारे के नेतितु में प्रदान मंत्री के नाम तहसलदार नितीन चोहान को ग्यापन सफपा गया के सज़ा दी जाए पीडित परिवार को एक करोर रुपे मौावजा सहीत परिवार के एक सदस्य को शाष की नोकरी दी जावे मुंदी से नवाप खान की रिपोर्ट पानी की मटकी छूने नाम मात्र से उसकी पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी इस घटना को लेकर मद्यप्रदेश अनुक्सुचित जाती जन जाती अधिकारियम कर्मचारी शंग के साथ ती साथ पूरे सामाज में बहुत अक्रोज है और इस अक्रोज को लेकर सभी सामाजिक संग ठनों एवं मद्यप्रदेश अजाक्स संग जिलाई का इखंडवा के नेत्रत्म में आज मान्ये कलेक्टर महोदे खंडवा के दुबारा मान्ये राष्टपती जी मान्ये प्रधान मंत्री जी और ग्रह मंत्री जी को हम यापन से रहें और इसमें हमारी यह मांग है कि छात्र इंद्रकुमार मैगभाल जो की नौवर्षी छात्र था उसे वहां के सिक्षक छेल सिंग ने पानी की मटकी को छू लेने के लिए इतना मारा इतना मारा कि उसको 23 दिन तक उसका हॉस्पटल में इलाज होता रहा आख सूज ग प्रेंट तक हुआ इस दुर्दान्त हत्याकांड के लिए हम अजाक्स परिवार की ओर से मन्य राष्टपती जी मन्य प्रधानमंत्री जी की ओर ध्याना करसित कराते हुए उनसे निवेदन कर रहे हैं कि एसे दुर्दान्त सिक्षक को जिसने समुचित सिक्षा जगत को कलं कि अंकित जेल सिंग्षक को फासी की सजा दी जाए इसके लिए आज हम यहां एकत्रित हुए हैं और साथ ही साथ हम सासन से यह भी मांग कर रहे हैं कि पिडित परिवार को एक करोण रुपे का मोजा दिया जाए तथा पिडित परिवार के एक सदश्य को सास की नोक्री दी इस जगन्य हत्त कांट को रोकने के लिए प्रभावी कानुन बनाया जाए और फास्ट ट्रेक में इस पर मुकदमा चलाते हुए छेल सिंग नामक जो कथित अप्राधिक प्रवदी का सिक्षक है उसको फासी कि सजा दी जाए यह मांग लेकर आज हम संगठन के लोग संगठ अधन के पदाधिकारी उपस्तित हुए हैं और सासन से यह मांग कर रहे हैं पूर्ज और ढंग से क्योंकि इस घटना से पूरा समुचित अधुशु सिक्षक है और जल्द से जल्द दोसी अरोपी सिक्षक को फासी कि सजा दी जाए इसे लेकर आज हम यहां 31 हुए है मैं प हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुलें